Ayodhya में सावन माह की तृतीया तिथि से मठ मंदिरों में jhulan utsav का आगाज हो जाता है, जबकि अस्थायी मंदिर में विराजमान भगवान रामलला श्रावण माह के पंचमी तिथि से झूलन पर विराजमान होकर अद्भुत दर्शन देते हैं। हालांकि यह परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है। अस्थायी मंदिर में विराजमान रामलला 5 फीट ऊंचे चांदी के बने हिंडोले पर चारों भाइयों समेत झूलन विहार का आनंद ले रहे हैं। तो दूर दराज से हजारों की संख्या में पहुंचे राम भक्त भी भगवान राम के अद्भुत दर्शन कर अपने आप को धन्य मान रहे हैं। सावन माह की पंचमी तिथि से Raksha bandhan तक रामलला अपने चारों भाइयों के साथ झूलन पर विराजमान रहेंगे। इस दरमियान उनको सावन की कजरी गीत भी सुनाए जाएंगे। विधि प्रकार के मिष्ठानों का भोग भी लगाया जाएगा। इसके बाद वहां पहुंचे राम भक्तों में वितरित किया जाएगा। इतना ही नहीं, बताया जाता है कि 28 वर्षों तक रामलला के दरबार में jhulan utsav का आयोजन सीमित स्तर पर होता रहा है। संगीनों के साये में विराजमान रहे रामलला को काष्ठ के झूलों पर प्रतिदिन विराजमान करा दिया जाता था। उस दरमियान निर्धारित समय अवधि में ही श्रद्धालु झूलन विहार का आनंद करते थे, लेकिन जब से अस्थायी मंदिर में रामलला विराजमान हुए हैं तब से पूरी भव्यता के साथ jhulan utsav का आयोजन किया जाता है।
रामलला के झूला है, नागपंचमी के दिन पड़ता है। ये उत्सव है नागपंचमी का, उसी साथ झूला भी एक उत्सव के रूप में रामलला के यहाँ पड़ा जाता है। और उस पर चांदी के झूला है, उस पर स्वयं रामलला चारों भाई विराजमान होंगे। और इस प्रकार से जो गीत गाई जाती है jhulan utsav के अवसर में, वह गीत भी गाया जाएगा, वहाँ बधैया भी बजाई जाएगी। ये सब कुछ हुआ। झूला परी मणि पर्वत से शुरू हो गया है और यहाँ रामलला के यहाँ झूला पड़ा और उस पर चारों भाई विराजमान हो गए हैं और उनका जो jhulan utsav जिस रूप से होता है वो मनाया जा रहा है। और विविध प्रकार के मिष्ठान और भोग उनको लगा करके प्रसाद वितरण किया जाएगा। बधैया ये jhulan utsav के विषय में बात गई है। जहाँ सावन में कजरी गाई जाती है, इसमें कजरी के रूप में पूरे सावन में बधैया के रूप में जो आज के दिन है। और यह 30 तारीख तक ये jhulan utsav रहेगा और उसी दिन Raksha bandhan है, उसी दिन समाप्ति है। और 31 को यह जो झूला का समाप्ति हो जाएगा, उस दिन झूला उतर जाएगा। जी हाँ, बहुत अच्छी, बहुत अद्भुत दर्शन। झूला पर बैठे हुए चारों भाइयों का दर्शन अद्भुत दर्शन है। उसे देख करके सारे भक्त प्रसन्न हैं और प्रसन्न होते हुए सारे उनकी मनोकामना कुछ है कि हम रामलला के दरबार से अपनी इच्छा अनुसार उनको मांग करें और जिससे हमारे जो कष्ट हैं दूर हों।